Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आप लोग काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर एक बार बता दीजिए कि Zerodha में कॉल और पुट को कैसे बाय करते हैं और कैसे सेल करते हैं। ऑल्दो दोस्तों, मैंने आप लोगों को लाइव स्ट्रीमिंग में बताने की कोशिश की थी कि भाई कॉल और पुट को बेचना और ख़रीदना stocks को बेचना और ख़रीदने जैसा ही है बिल्कुल, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा उसमें डाउट हो रहा था, तो मैं आपके लिए ये एक छोटी सी वीडियो लेके आ गया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप बाय और सेल कर सकते हैं कॉल्स को कॉल्स को या फिर पुट को, है ना। सपोज करते हैं कि आपको HDFC bank की पुट खरीदनी है, ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे सर्च में जाना होगा और जिस भी स्ट्राइक प्राइस की खरीदनी है आपको वो डालना होगा। पहले आपको डालना होगा HDFC bank, है ना, ये डाल दिया आपने। उसके बाद आपको डालना है कि किस स्ट्राइक प्राइस की आपको पुट खरीदनी है। सपोज करो आपको 900 की पुट खरीदनी है, तो आपने डाला उसके आगे 900, उसके आगे आपके सामने ये सारे ऑप्शंस आ गए हैं ना। इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है CE लिखा है, इसका मतलब तो होता है कॉल, है ना। ये जो लिखा है इसका मतलब है कॉल, और ये जो PE लिखा है इसका मतलब है पुट, और ये जो 900 लिखा है इसका मतलब है स्ट्राइक प्राइस, और ये जो जुलाई लिखा है इसका मतलब है ये है इसकी एक्सपायरी, क्योंकि आपको पता ही होगा stocks की एक्सपायरी होती है लास्ट थर्सडे ऑफ मंथ, है ना। तो इसका मतलब जो इसकी एक्सपायरी होगी वो जुलाई के लास्ट थर्सडे को होगी। फिर उसके नीचे आपको अगस्त एक्सपायरी वाले भी मिल जाएंगे, उसके नीचे आपको सितंबर वाले भी मिल जाएंगे। अब आपको इसमें से चूज करना है, तो मोस्ट प्रोबेबली आप इसी मंथ की चूज करोगे तो आप इसमें से चूज कर लोगे। जैसे आपको जुलाई की पुट खरीदनी थी ना, तो जुलाई 900 पुट कौन सी वाली खरीदनी है आपको, ये वाली खरीदनी है ना, जुलाई की 900 की पुट खरीदनी है आपको। तो आप इस पे क्लिक करोगे, आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये आ जाएगा। अब देखिए आपके सामने ये आ गया है। इसमें आपको क्या करना है भाई, इसमें आपको दिख रहा होगा HDFC bank जुलाई 900 पुट, उसके नीचे आपको इसका प्राइस दिख रहा होगा, ये जो 9.05 प्राइस दिख रहा है उसमें ये उसका चेंज दिख रहा होगा, कितना ये चेंज हुआ था। जैसे stocks में लिखा होता है कि कितना चेंज हुआ और कितना प्राइस चल रहा है, बिल्कुल stocks की तरह है ये। यहाँ पे आपको ऑर्डर्स दिख जाएंगे, कितने की बिड्स हैं और कितने के ऑफर्स हैं, तो आपको यहाँ से ये ऑर्डर बुक भी दिख जाएगी। तो आपको क्या करना है भाई, अगर आपको बाय करना है तो आपको सिंपली इस पे बाय पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जब आप बाय पे क्लिक करेंगे तो ये विंडो खुल के आ जाएगी। यहाँ पे एक डिफॉल्ट क्वांटिटी लिखी हुई आएगी, इसका मतलब ये उसका लॉट साइज है। यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि इसका लॉट साइज है 550 का। और आपको पता ही है कि ऑप्शंस को आप लॉट्स में ही खरीद और बेच सकते हैं, तो आपको यहाँ पे या तो 550 डालना होगा अगर आपको एक लॉट चाहिए, अगर आपको दो लॉट चाहिए तो यहाँ पे आपको 1100 डालना पड़ेगा, और इसी तरह से 550 के मल्टीपल्स में आपको लगाना होगा। तो सपोज करिए आपको भाई एक लॉट ही खरीदना है, तो यहाँ पे आपको 550 रखना है। यहाँ पे आपको अपना लिमिट प्राइस डालना है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑर्डर टाइप है वो लिमिट सेलेक्टेड है। अगर आप मार्केट ऑर्डर लगाना चाहते हैं तो मार्केट भी चूज कर सकते हैं, लेकिन मार्केट ऑर्डर मत डालना ऑप्शंस में, क्योंकि ऑप्शंस बहुत तेजी से चेंज होते हैं। तो कोशिश करना कि भाई आप लिमिट ऑर्डर लगाएं, अपना नीचे लगाएं अगर आप बाय कर रहे हैं, और अगर आप सेल कर रहे हैं तो थोड़ा सा ऊपर लगाएं मार्केट से। और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट टाइप क्या चूज करना है, ये जो प्रोडक्ट टाइप है यहाँ पे आपको क्या चूज करना है, यहाँ पे आपको नॉर्मल चूज करना है, क्योंकि MIS तो इंट्राडे के लिए है और आपको भाई ऑप्शंस में इंट्राडे थोड़ी करना है, आपको तो इसको होल्ड करना है। तो आपको यहाँ पे ये नॉर्मल चूज कर लेना है। नॉर्मल चूज कर लिया, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है भाई, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे आपको ये वैरायटी दिख रही है, regular, bracket order, cover order और आफ्टर मार्केट ऑर्डर। अब दोस्तों क्योंकि मैं ये वीडियो संडे को बना रहा हूँ इसीलिए भाई रेगुलर ऑर्डर तो प्लेस हो नहीं पाएगा, सिर्फ आफ्टर मार्केट ऑर्डर ही प्लेस हो पाएगा। लेकिन मैं आपको यूजुअली बता रहा हूँ कि जब आप मार्केट आवर्स में लगाओगे तो आपको कैसे लगाना है। तो आपको यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है, क्वांटिटी डाल दी आपने लॉट साइज के मल्टीपल्स में। यहाँ पे आपको लिमिट प्राइस डालना है, तो जैसे अभी करंट प्राइस 9.05 है तो यहाँ पे आप अपना लिमिट प्राइस डाल सकते हैं। सपोज करिए आपने 8.05 डाल दिया, ये आपने डाल दिया, आपने प्रोडक्ट टाइप नॉर्मल चूज कर लिया, आपने ये ऑर्डर लिमिट चूज कर लिया और बस यहाँ पे रेगुलर चूज कर लिया। अब बस बाय बटन को बाई राइट हैंड साइड खींच दीजिए और कुछ नहीं करना है आपको। जब आप इसको खींच देंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आएगा कुछ, क्या लिखा हुआ है दोस्तों, rejected order was placed outside of trading hours. तो इसीलिए दोस्तों क्योंकि मैं मार्केट आवर्स में नहीं बना रहा हूँ ये वीडियो, ये ऑर्डर रिजेक्ट हो गया है। लेकिन अगर आप मार्केट आवर्स में बनाएंगे तो ये ऑर्डर आपका प्लेस हो जाएगा। आप चाहें तो मैं आपके लिए एएमओ ऑर्डर प्लेस करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं रिट्राई करता हूँ इसको और यहाँ पे एएमओ कर देता हूँ। मैंने ये एएमओ कर दिया है, आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगा दिया है, मैंने ये बाय बटन किया साइड में और ये मेरा ऑर्डर हो गया प्लेस, है ना, ऑर्डर हो गया है मेरा प्लेस। अब मैं ऑर्डर्स में जाऊंगा तो ये ऑर्डर आपको दिख जाएगा। और ये देखिए एक ऑर्डर रिजेक्टेड लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि अभी एक ऑर्डर रिजेक्ट हुआ था, लेकिन जो एक एएमओ ऑर्डर डाला है वो आपका प्लेस हो गया है। ये आपके पेंडिंग ऑर्डर्स में आ रहा है, यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर्स में ये आपका ऑर्डर आ रहा है यहाँ पे, और ये ऑर्डर यहाँ पे लग गया है। आपको ये आपके ऑर्डर्स यहीं पे दिखेंगे जैसे नॉर्मली stocks के दिखते हैं। अगर आपको सेल करना है तब भी आपको कुछ नहीं करना है, सेम करना है। अभी हमने क्या किया था, HDFC bank और हमने कितने पे 900 पे 900 का पुट को अगर सेल करना है, अभी हमने बाई किया था तो इस पे जाना है हमको क्योंकि हम इसको सेल करना चाहते हैं। आप जब इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आ जाएगा। आप यहाँ पे सेल पे क्लिक कीजिए, जब आप सेल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो आ जाएगी और अब सारी विंडो आपको रेड रेड दिखेगी। आपको फिर से यहाँ पे क्वांटिटी डाल देनी है, यहाँ पे अपना प्राइस डाल देना है, लिमिट प्राइस। यहाँ पे आपका नॉर्मल है ही, ये ऑर्डर टाइप लिमिट है। आप चाहें तो मार्केट भी चूज कर सकते हैं। जब आप मार्केट चूज करेंगे तो यहाँ से आपका ये जो लिमिट प्राइस है ये चला जाएगा। जब आप लिमिट ऑर्डर चूज करेंगे तो यहाँ पे आपको प्राइस डालना पड़ेगा। उसके बाद बाकी सारी चीजें तो stocks की तरह ही हैं। यहाँ पे मैं एएमओ ऑर्डर डाल रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं सेल बटन दबा देता हूँ तो आप ये देखेंगे ये मेरा ऑर्डर लग जाएगा। ये मैंने कर दिया है इसको साइड में और ये मेरा ऑर्डर हो गया है प्लेस। अब चलते हैं भाई ऑर्डर्स में और देखते हैं कि ये ऑर्डर प्लेस हुआ है कि नहीं हुआ है। आप देखेंगे यहाँ पे ये मेरे बाय और सेल दोनों के ऑर्डर्स प्लेस हो गए हैं। ये मैंने सेल किया है, ये मैंने बाय किया है। इसी तरह से आप कोई भी ऑप्शन किसी भी स्टॉक का किसी भी स्ट्राइक प्राइस पे ऐसे बाय और सेल कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बिल्कुल stocks की तरह है। बस आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, क्या है वो चीज़, जो आपको क्वांटिटी डालनी है वो लॉट साइज के मल्टीपल्स में ही डालनी है और सारे stocks के लॉट साइजेस अलग अलग होते हैं। वहां पे एक डिफॉल्ट वैल्यू आएगी लिखी हुई, वही उसका लॉट साइज होता है और आपको उसी के मल्टीपल्स में डालना है क्वांटिटी में। तो I hope दोस्तों आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से आप ऑप्शंस को इजीली बाय और सेल कर सकते हैं Zerodha में। अगर आपने अभी तक Zerodha पे अकाउंट नहीं खोला है और अगर आप खोलना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट में भी आपको पिंड मिल जाएगा। फर्स्ट कमेंट भी आप चेक कर सकते हैं, वहां पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। Thanks for watching guys, I will see you next time.